एक छोटा सा शहर था जहां ज़ेन एक आम सा लड़का लगता था, लेकिन असल में वो एक अमीरज़ादा था जो अपनी असल पहचान छुपा कर रह रहा था। उसके वालिदैन ने यूज़ हमेशा सिखाया था कि पैसा सब कुछ नहीं होता, इसलिए वो एक सिंपल ज़िंदगी गुजरता था, यूनिवर्सिटी के प्रोजेक्ट्स में बिजी और दोस्तों के साथ मज़े करता। दूसरी तरफ सारा थी जो अपनी मेहनत और लगन से एक सक्सेसफुल बिजनेस वुमन बन चुकी थी। उसके वलीद का छोटा सा बिजनेस था जो वो अपनी तालीम के साथ साथ संभाल रही थी। सारा ने अपने बिजनेस को इतना बढ़ा दिया कि अब वो एक मशहूर नाम बन चुकी थी। उसके जज्बात और एम्बिशंस हमेशा उन लाखों से अलग थे जो सिर्फ अपने सपने देखते हैं मगर कुछ करते नहीं। एक दिन ज़ेन और सारा की मुलाकात एक बिजनेस इवेंट में हुई। ज़ेन ने अपनी असल पहचान छुपाई रखी थी और वो सिर्फ एक आम तालिब इल्म के तौर पर सारा से मिला। सारा को ज़ेन की सादगी और समझदारी ने मुतासिर किया। दोनों ने दोस्ती कर ली और वक्त के साथ ये दोस्ती मज़ीद गहरी होती गई। ज़ेन के दिल में कभी कभी ये ख्याल आता कि वो सारा को अपनी असल पहचान क्यों नहीं बता रहा, मगर उसे डर था कि कहीं सारा उसे सिर्फ पैसे के लिए पसंद ना करे। वो चाहता था कि सारा उसे उसी तरह पसंद करे जैसा वो दिखाई देता है, एक आम इंसान। सारा भी ज़ेन के साथ वक्त गुजरती तो यूज़ लगता कि ज़ेन में कुछ खास है, लेकिन वो समझ नहीं पा रही थी कि ये क्या है। एक दिन सारा के बिजनेस में कुछ फाइनेंशियल इश्यूज आए और यूज़ किसी बड़े इन्वेस्टर की ज़रूरत थी। ज़ेन ने चुपके से अपने दोस्तों के ज़रिए सारा के बिजनेस में इन्वेस्टमेंट करवा दी, मगर अपना नाम छुपाए रखा। सारा को पता नहीं था कि ये मदद किसने की, लेकिन उसे लगता था कि वो कोई नज़र नहीं आने वाला फरिश्ता है। आखिरकार एक दिन जब ज़ेन को लगा कि अब वक्त आ गया है, उसने सारा को अपनी असल पहचान बता दी। सारा पहले तो हैरान हुई, लेकिन फिर उसने हंस कर कहा, मुझे तुम्हारी असल पहचान से फ़र्क नहीं पड़ता, जो चीज़ मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है वो तुम्हारा दिल है। ज़ेन ने मुस्कुराते हुए कहा, और मुझे तुम्हारा जज्बा और मेहनत पसंद है। हम दोनों मिलकर कुछ खास कर सकते हैं। इस तरह ज़ेन और सारा ने मिलकर जिंदगी का नया सफ़र शुरू किया, जहां वो एक दूसरे के साथ अपने सपने भी पूरे कर रहे थे और अपनी दोस्ती को भी निभा।